प्रकासक हैं सारवजेसी कारिय परतिय निदी सभा मेरिसी दान्दवाउन रामड़ाम वैदा निद्ली से रेगवेद मंडल नम्बर नो सुक्ट नाइटी सिक्स छाणुआ का और ये सोलमा मंत्र है इसमें क्या कहा है के हे परमातमन हे परमातमन सुरोपरी रहसे चारुमाने सरेष्ट नाम जो तुम्हारी संग्या यहां अन्वाद करताना गणबडी करने की चेश्टा की है गुहम चारू नाम गुहम गुहम माने गुप्त चारू माने आपका सरेष्ट यतार्स जो नाम माने नाम है उसका ग्यान कराईए हे परमात्मा इन्होंने अन्वाद गल्द कर दिया चारू माने सरेष्ट भी ठीक लख दिया गुहम माने सरव अपरी रहसे यानि गुप्त आपका जो सबसे स्रेष्ट और गुप्त नाम है नाम माने नाम है आप उसका ग्यान कराएं ठीक है अब यहां सतर में मैं बताया हो के नाम है उसका जिसुम जगानम रगवेद मंडल नमर नो सुक्त नमर एक के मंतर नमर नो में लिखा है कि जब वो प्रमात्मा सिसु रूपदार्ण करके आता है तो कुवारी गाहन से उनकी परवर्षकी लिला होती है और वो फिर बड़ा होकर शिसुम जगानम हरियनतं मरधंती सुभंती विहन मरूतो गणेन कवीर गिर्भी कावे नो कवीर संत सोभ depends पर ये कवीर जो लिखा है ये कवीर लिखा है ये कवीर कहा जाता है ये कवीर ये उपर रहे लगया है कवीर गिर भी तो इसका ये तो ठीक लिखा लेकिन इसका अर्थ यहां पर इनों गल्थ किया है वो कवीर देव लिखा जाएगा आपको दिखाते हैं तो सिसुम जगानम स संभोजित करता है उनका मुख्या बन जाता है संतों बगतों का और वो कावेना माने कवीताओं से बोलता है वो कवीर गिर्भी कवीर बानी द्वारा अपनी महिमा सुनाता है वो कवीर संत सोम वो संत रूप में रिसी रूप में प्रगिट होता है परमातमा रेबन माने उंचे सवर में बोलता है अब इनके ही पढ़िए अब सिसुम उस परमात्मा को ये करना लखना चाहेता जो सिसु रूप में धान करके परगड़ता उस परमात्मा को जो सदा परगट है जो स्वम परगट होता है किसी मां से जनम नहीं लेता जो अच्टन्त कमनी हैं उसको उपासक लोग बुधी विशे करते हैं उसकी सतुची दवार उसके गुणों का वुर्णन करते हैं विद्वान लोग है मृतवन विद्वान लोग यानि संत बगट उस गती सील परमात्मा का गती सील वाने जो चल कर आता है गुणों के गुणों दवारा गायन करते हैं अब देखो इन्होंने क्या कर दिया कवीर गिर्भी के दो हिस्से कर दिये ये कवीर गिर्भी है ये लिखते हैं कवी लोग गिर्भी माने वानी दवारा हम इसको लिख दें कवीर वानी दवारा कवीर को कवीर लख दें कवीर वानी दवारा कवीताव से कावे न माने कवीताव से और सो माने वो अमर पुरस ये गलत लिख रहे हैं सोम शुरूप आपको पहले दिखा था सो माने परमात्मा, वह परमात्मा कारण वस्था में अतित सुक्सम परकृति को रेभन सन गर्धता हुआ, अति कर्मन करता है, पवीत्तरम अतेती रेभन, इसमें दोवा लिखा कवीर, इन्होंने एक कवीर कार्थ नी कर रख्या है। आप देख सकते हो, पूरा एक बार देखो, इसमें कहीं पर भी एक कवीर का अर्थ लिखा, यहां पर दो हैं, एक यह रेखिए, इसका एक ही अर्थ करके छोड़ दिया है, ब्रैकेट में हैं समसारे, इसमें कहीं भी दूसरा कवीर का अर्थ नी है। इसका अर्थ क्या बनता है यहां कवीर का अर्थ कवीर देव लिखना था यह तो है यह कवीर का अर्थ कवीर देव लिखना पड़ेगा यहां तो एक और कवीर लिखना था यह छोड़ गेश मैं अनुवाद करते से इसका क्या अर्थ है इसका अर्थ ये बनता है कि वो प्रमात्मा जो सिसु रूपदार्ण करके आता है और फिर वो दिरे दिरे बड़ा होता है तो अपनी महिमा की वानी अपनी कवीर वानी के दवारा कवीर गिर्भी यानि कवीर वानी के दोवारा कवीताव से उच्चे सवर में आवाज लगा लगा कर बोलता है लोकोक्तियों के मादन से सब्दावलियों के मादन से दोहों के मादन से जिस कारण से वो परसिद कवी की भी उपाधी प्राप्त करता है लेकिन वो होता है भगवान अभी दिखाते हैं आपको वेद भी कह रहें कि उसको कवी कहने लग जाते हैं पर वो तो प्रमात्मा होता है ये देखिएगा अब पहले आपको कवीर देव का अर्थ दिखाते है ये यदुर वेद है इन ही महरशी दानंद जी का अन्वाद किया हुआ इसको दिखाते हैं आपको यह यहां से प्रकासित है और यह यहां से मुत्रित है इसके 36 में अध्याए में जहां यह वितलीत नहीं हुए वहां ठीक की अन्वाद 63-36 माध्याए है यह जुरुवेद का पर्थम मंतर में लिखा है रिचम वाचम परपधे मनो यजू परपधे यजूर सब्द लिखा है यजू हू यजू हू कहो चो यजूर कहो इसका सही वरनन जहां होगा अन्वाद करता को लिखना पड़ेगा क्योंकि यजूर वेद की महिमा है तो यजूर का अन्वाद करते स में यजूरवेद लिखना चाहिए और इन्होंने ऐसा हीट किया है ठीक किया है यहां नुवाद किया है यजूरवेद माने यजू का अर्थ यजूरवेद कर दिया बिल्कुल सही कर दिया यजू का अर्थ कर दें यगिये सतूतियां तो कैसे ढूंडेंगे यजूरवेद की म अब हम फिर आते हैं रगवेद पर हम फिर आते हैं रगवेद को दिखाते हैं आपको तो यहां जहां कवीर सब्द लिखा कवी ही यह बोलते हैं इसको हम कवीर देव कहेंगे कि वो कवीर देव है और कवीर वानी के दुवारा वो अपनी महिमा की आप पर बोलता है उच्छे स में बोलता है कहीं की खड़ा हो कर आवाज लगाने लग जाता है वो बोलता है दोहों और लोकोगतियों के माद Hindu से जिस कारण से वो परिसिध already के भी उपादी पाता है लेकिन वो भगवान होता है ये वेद बता हुए हमारे को उसकी पैचान पर मिश्वर की। और ये लीला कबीर देव ने की है 600 वर्स पहले, आज हम भगवान पहचान लेगे, ये देखिएगा, ये रिग वेद है, ये वहीं से परकासित है, सर्वदे सिकारिय परते ने दिस अभा से, मेरिशी दन्बून रामला मैदान इदिल्ली से, अब इसके हम फिर वही पढ़ते हैं, नोम में मंडल का, छणवे में सलोक का, रिगवेद मंडल नम्बर नो, सुक छणवे का, मंतर सोडा मत ये प्रसन किया गाहे, बगवान आप अपने उस गुप्त स्रेश्ट नाम का ज्यान कराएं, उसका ज्यान कराएं, अब सत्र में में क कहा है, कि वो सिस्वम जगानम हरियंतम मर्जनती सुभनती वहिन मरूत अगनेन, कवीर गिर्भी कावेना कवीर, यो कवीर देव संत सोम, जो संत यारिशी रूप में प्रगट होता हुआ अमर प्रमात्मा, वो कवीर देव अपनी महिमा की वानी को कावेना, कवीताओं के मा बलता है, रे भनमाने, गर्जता हुआ, चारों युगम संत पुकारे कुक कहा हम हेलरे, हेलमाने, रुक के मार मार काया, गर्ज गर्ज का वाज लगाई, सची ग्यान की, ये परमात्मा भी से हम बताते हैं, वेद भी वही बता रहे हैं, तो यहां है कि वो परमात्मा, अपन गिर्भी है ये उपर रह लगया दोनों का इस पर भी कवीर गिर्भी गिर्भी माने के दोवारा ये देखो वानी के दोवारा गिर्भी माने वानी दोवारा और कवीर कवीर लिख दो कवीर वानी दोवारा कावे न माने कवीता उसे यानि लोकोक्तियों के मादम से दोहों के म मादम से चोपाईयों के मादम से सतूती बोलता है वो अमर परमात्मा गर्जता हुआ बोलता है वो अमर परमात्मा होता है वो संत रूप में परगट होता है और यहां लिखा है अठार में में के रिसी मना ये रिसी करत सवरसा सैंसर अन्था सैंसर अन्था है पद्वी कवी न कवी नाम कवियों की पद्वी को वो प्रमात्मा जो रिशी मना और रिशी करते हैं जो संत या रिशी रूप में प्रमात्मा परगट होते हैं सैसरी राते हैं तो उनके द्वारा रचिगुई हजारों असंखों वानी और रिशी मना अच्छी आत्माओं को बहुत अच्छी ल वो कवियों में से एक परसिद कवी की भी पदवी प्राप्त करता है और वो तिर्तियम धामम मही से सिस संत सो में विराजमानू राजती सतुप सुतुप माने गुम्मज में वो परमातमा तीसरे धाम में वो परमातमा विराजमान है अब इन कानवाद देखना रगवेद मंडल नमर नो मंडल नमर नो सुक्ट शानवे ही चल रहा है और ये मंतर अठार में कानवाद यहां है सोम सरू परमात्मा यानि अमर परमात्मा पालन की इच्छा करता हुआ तीनों लोग को में परवेश करें के सबका धारन पोश्ण करता है गीता जी देह नमर पंदरा के स्लोक नमर सत्रा में इसी परमात्मा की कबीर जी की महिमा है सोम परमात्मा सोम परमात्मा माने अमर परमात्मा पालन की इच्छा करता हुआ जो महान परमात्मा वो बड़ा बगवान तर्थियम यानि देवयान और प्रत्यान यत इनना अपना डाया है दोनों से प्रत्यान तीसरा जो मुक्ति धाम है उसमे विराजम विराजमान है उसमें रहता है यह इनों गल्द कर दिया अनुआद इनके याद आगया कि दानन तो नट रह था वो एक सथान पर नहीं रहता अरवेद कहते हैं रहता इनों अज्ञान कर दिया यहां इनों ने वह परमात्मा अमर परमात्मा लिखना था पालन की अच्छा करता हुआ है यह जो महान परमात्मा वह बड़ा वगवाण मईसय महन है बड़ा सबसे बड़ा कि तिर्टियम धाम तीसरा जो मुक्ति धाम है बस इतना पड़ो उसमे विराजम, विराजमान है यहां लग दिया जो ग्यान योगी है उसको बगवान की में ग्यान योगी किता आगा यहां तरह अब रिसी करत कारत क्या होता है? उस रिसी रूप में परमाटमा के दवारा कवी नाम पद्वी ये मूल संस्कृत मूल पाठ में है जो कान दर्शियों की पद्वी और थात मुखे स्थान है कवी नाम पद्वी वो परसिद कवीयों की पद्वी भी प्राप्त करता है क्योंकि वो कवी कहलाता लेकि वो प्रमात्मा होता है अब यहां इन्होंने यह गल्ती जो की है कि वो तीसरे मुक्ति धाम में यह तीन का सोच है तीसरा जो मुक्ति धाम उसमें विराज मत अब आगे यहां दिखाते हैं आपको नौमे जाहे का 86 में सलोक मंडल में 27 में मंतर में कती कंसर्ट कली रहे यह देखो नमर नो सुक्त शासी और इसमें यहां क्या लिखा है कि यग करने वाले यजमानों के लिए परमात्मा यग माने धार्मे कनुस्ठान यजमान वाले भकतों के लिए परमात्मा सब राष्टों को सुगम करता है यह 26 मंतर है करता हुआ उनके बिग्नों को मर्दन करता है उनको पवीतर करता हुआ और अपने रूप को सरल करता हुआ क्योंकि वहाँ बहुत तेजों में रूप है प्रमातमा का उसे हलका तेज पुझका रूप ना कराता है वह कान्ती में प्रमातमा यहां लिखना था वो कवीर देव यह सरवज्जे लिख दिया कवीर का नई वह कवीर देव विधूत के समान यान बिजली जैसी गती से जैसे आकासिये बिजली आती है करेडा करता हुआ वरणिये पुरुस को यानि सरेष्ट पुरुस को प्राप्त होता अच्छी आत्मा को मिलता है और 27 में क्या लिखा है जो परमात्मा दिवत्तिरतिये परिष्ठे धू लोग के तीसरे परिष्ठ पर विराजमान है एक सत्थान पर रहता है तीसरे लोग में यहां बूल गई विराजम का और ज्याण योगी लिखना भूल गई है और यहां गड़वड कर दी ने सारा नास कर दिया अब हम च्छानवे पड़ रहें च्छानवे रगवेद मंदल नमर 9 सुक्षानवा पर फिर आ जाते हैं सुक्षानवे और मंतर हम सोला पड़ चुके हैं हम सतर्मा पड़ चुके हैं कि वो परमात्मा अमर परमात्मा है, संत रूप में प्रगट होता है, कवीर गिर्भी वानी के दुवारा कवे ना, कवी तवसे, यानि लोकोक्तियों के माध्यम से ग्यान सुनाता है, और गर्जता हुआ बोलता है, अब यहां देखो, अठार में ने सफ़च कर दिया है कि वह है परमात्मा, त के छणवे का हम अठार मा पड़ रहे हैं, सो मन अमर परमात्मा पालन की इच्छा करता हुआ, जो महान परमात्मा है, वह तर्तियम धाम, यह नहीं, मुक्ती धाम है, जो तीसरा मुक्ती धाम है, उसमें विराजमान है, और यहां देखो, उनिस में फिर कहा है, कि प्रकृति तीस की सुकसम से अति, सुकसम शक्तियों के साथ, जो संगत है, आगे देखना, शमुद्र कारत हैं, जिस से सब भूतों की उत्पत्ति स्थिती है, यानि सब की परानियों की उत्पति होती है, और परले होता है, वह तुर्यम मन चौथा धाम मन परमपद, दाम मने धाम है, उसको महापुरुष उक्त तुरियम ने चोथा परमात्मा अवर्णन करता है, वह परमात्मा परतेक बल में सथित है, सरोपरी परसंसनी है, सर्वसकति मान है, यजमानों की तरफती करके, यानि भगतों की तरफती करके जो सिगर गती वाला है, यानि एक सथान से चल कर आता है तो यहां पर फिर चौथा परमात्मा भी बता दिया था तुरिये माने चौथा परमात्मा तुरिये है तुरिये माने चौथा चौथा परमात्मा यानि यह बागे सारी सिश्कीत अतना धीरी जिरे समझ माने के बाद फिर यह सब कलियर हो जागा कियो छोथा प्रमातमा कौन है प्रमातमा ही अन्ने रूप बुना करके कई उन में रहता है अब ये सप्ष्ठ हो गया कि वो कबीर देव कबीर प्रमातमा सत लोग से चल कर आता है गती कर के आता है और अपनी महिमा की वाणी को वो आप ही बोल बोल कर सुनाता है अब देखना रगवेद मंडल नमबर 9 सुक्त नमबर 82 का रगवेद मंडल नमबर 9 और सुक्त नमबर 82 का और मंतर नमबर 1 है यहाँ पर जो सरवे उतपातक परभू यानि सब की उतपती करने वाला परमेशवर परकास रूप सद गुणों की विरिष्टी करने वाला पापों के हरन करने वाला पाप ना सक वह है राजे राजा के समान देखने योगे है ये देखो दो सो उन अच्टर पर 69 पर यहा नवा अर दो सो सत्तर पर ये दो सो सत्तर पर राजा के समान दसम दर्सम मने दर्सनिय है देखन जोगा है साकार है वो परमात्मा और वह है पर्थिवियादी लोग लोकांतरों के चारों और सब्दे मान हो रहा है वह वरनिय पुरुष को यानि अच्छी आत्मा को जो द्रड भगता है उसको पवीत्र करता हुआ प्राप्त होता है उस अच्छी आत्मा को मिलता है जिस परकार विधुत सने वाले सथानों को आधार बना कर प्राप्त होता है जैसे आकासी अबिजली कासी धातु पर ही गि होता है यह समझो अब यहां देखिएगा रगवेद मंदर नमबर नो सुक्ट ब्यासी का हमने एक मंतर पढ़ा दूसरा देखिएगा वो किसलिए आता है वो किसलिए मिलता है उस अच्छी आत्मा को हे परमात्मन उपदेश करने की इच्छा से आप यानि ग्यान देने के और आप अत्यंत गती सीलपदार्च के समान यानि बहुत तेज गती से आते हो पहुंचोंगा च्छनेक में हमारे अध्धात्मिक यग को प्राप्त होते हैं आप कवीर देव हैं यहां लखना था सरवज्य नहीं कवीकार सरवज्य होई नहीं सकता कवी आज देख सरवज्य हुआ है यह कवीर देव लिखना था जैसे यजू जहां पर यजू लिखा है कहीं महिमा है उसकी तो वहां लिखना पड़ेगा नुदा करता ना वो यजूर वेद क्यों महिमा यजूर वेद किया तो यहां कवीर देव की महिमा चल रही है तो यह लिखना आप कवीर देव ह हैं हम उसे कबीर साहब कहने लागे देव माने साहब को उसे परमात्मा को भगवान को पुरुस को आप कबीर परमेश्वर हैं कबीर साहब हैं सद सुद सुरूप हैं हमारे पापों को दूर करके हे अमर परमात्मा सो माने अमर परमात्मा आप हम को सुख दे अपना अत्मा पहिचानना कितना आसान है और आख्वों देखा उन महापुरसों ने बताया जिन मोको निजनाम दिया सोए सत्गुरु हमारे ददू दूसरा कोई नहीं ये कबीर से जनहारे अनंत कोट बिरमंड का एकरती नहीं भारे सत्गुरु पुर्स कबीर है ये कुल के से जनहारे आधनिय गृष्दा साहिब जी ने आधनिय दादू साहिब जी ने करतार माने सब की शिरष्टी रजने वाला सबका सिरदनहार आदनिय नानक साहिब जी ने गुरु गरंद साहिब महला पहला प्रेश्ट नमर चौवीस पर फाई सुरत मलोकी वेश एठ गवाडा ठगी देश खरा सियाना भौता भारिय धान करूप रहा करतार बलो सत्कुर्देश पूर्ण ब्रह्म सारी सिरष्टी के रचनहार कुल मालिक कबीर परमेश्वर जी की असीन करपा से आप सभी पुन्यात्माएं इस तत्वग्यान को सर्वन करने के लिए उपस्तित हुए मनुष्य का जो जीवन है ये बहुत ही दुरलव है वो पुन्यात्मा है जिनको मानो शरीर प्राप्त होता है उनसे भी पुन्यात्मा वो है जिनको सत्संग सुनने को मिलता है तो पुन्यात्मों आप प्रमात्मा की वो विशेस आत्मा हो जिन के उपर उन्होंने ये किरपा की है कि आप जी को सरड में लिया है और आप जी को वो अनमौल वस्तू परदान कर दी है जो आज तक गुपत रखी गई थी परमेश्वर कबीर देव जी हम सभी आत्माओं के जनक हैं ये कुल के मालिक हैं सर्वय सिरिष्टी के ये रचनहार हैं ये परम अक्सर ब्रम हैं ये सद्ध पुरस हैं अन्य रूपों में भी परमात्मा उपर के लोकों में भी यही कबीर देव जी अन्य नामों और अन्य रूपों में विरादमान हैं साकार हैं नर आकार हैं वो परमेश्वर हमें यहां याद दिलाते हैं कि तुम सभी आत्माई यहां गल्द सथान पर रह रहे हो ये लोक सुखदाई नहीं है और आप यहां पर सुख की खोज कर रहे हो जैसे किसी के पास धन नहीं है वो सोचता है कि मैं दनवान बन जाओं मैं सुखी हो जाओंगा किसी के संतान नहीं है वो सोचता है बगवान मुझे संतान दे मैं सुखी होऊं और बुढ़ापे में मेरी सेवा हो पुनात्माओ इस काल के लोक में सुख नाम की कोई वस्तू नहीं है सुख वहां है जहां जनम और मर्तू नहीं हो जहां पर किसी परकार का कोई अभाव किसी पदार्थ का ना हो वहां सुख होता है इस लोक में यहां कोई भी वस्टू ऐसी नहीं है जो सथाई हो और जिसका अभाव ना हो प्रतेक विक्ती चाहता है मेरी बड़ी कोठी हो और अथी एक कार हो लेकिन इसका 99% मुनुश्यों को अभाव है और ये पूर्टी नहीं हो सकती तो वो सुखी नहीं हो सकती क्योंकि जिस अथान पर किसी भी वस्टू का अभाव ना हो वहां प्राणी सुखी होता है जरा और मर्ण ना हो वहां प्राणी सुखी हो सकता है हम यह जूटे सुख को सुख मान बैठे कबीर परमेश्वर जी हमें याद दिलाते हैं जूटे सुख को सुख कहे ये मान रहा मनमोदे ये सकल जबी ना काल काहा कुछ मुख में कुछ गोदे इस जूटे सुख को ये पराणी सुख मान रहा है संतान होगी सुख मान लिया किसी कारण से मर्चू होगी टक्र मारने लगे रोने लगे दुख हो गया अब परमात्मा कहते हैं जैसे आप जी को संतान का अभाव है संतान मिल गई तो आपकी खुसी का कोई ठिकाना नहीं रहा लेकिन ये है कितने दिन की किसी विश्ण का वरोसा नहीं है विश्वास नहीं है कि के हो जाए यहां पर बहुत से उधारण पुरों के है और वर्तमान के भी उधारण भहुत अइयदी हम ध्यान पुर्वक सोचें और सुने समझें उनको कि जैसे एक राजा होता है उसको बहुत सुखी मानते हैं एक मुखे मंत्री किसी प्रांत का हम उसको बहुत सुखी मानते हैं लेकिन उसको सुख नाम की चीज नहीं कारण क्या है कि जैसे एक छोटे से प्रिवार का मुख्या एक पिता चार पांच सदश्चों के ही उनकी विवस्था में परभंद में ही टेंशन गरस्थ रहता है और एक राजा बहुत बड़े अक्सेतर का मुख्या होता है पिता होता है वो कैसे सुखी हो सकता है लेकिन हमने सुख का आधार केवल एक या चमक धमक बान राखिये के मुख्य मंत्री है बहुत बड़ी गाड़ियां आगे पीछे चलती हैं हम इस से ही उसको सुखी मान रहे हैं ये हमारे सुख नप्ण का पैमाना बिलकुल गलत है बालकों वाला है प्रमात्मा बताते हैं कि जैसे और बहुत से उधरन आपके समक्स हैं एक अंदर परदेश का मुख्य मंत्री जी एलिकाप्टर में जा रहा था और कितनी आसाई थी कितना सुखी था जूटे सुख को जैसे हम सुख मानते हैं उस जूटे सुख में वो कितना सुखी था और कितनी आसाएं थी उसकी ये कर दूँगा वो कर दूँगा ऐसे करूँगा नौजराण कितनी योजनाएं उस दिन की भी थी कहां बोजन था कहां चाय पार्टी थी और फिर क्या हुआ एक सैकर्ड में मर्ट्यों को पराप्त हुआ, हलिकप्ठ दुरगटना ग्रिश्ट हो गया पुनात्माओं हम द्धान नहीं देते हैं क्योंकि द्धान हम उसमें देते हैं जब हमें कोई सजग करने वाला मिल जाए, सचेत करने वाला मिलाए तो हम सोचते भी हैं अन्यत हम नहीं सोचते इसलिए प्रमेश्वर हमें याद दिलाते है कि इस जुठे सुक को सुक कहे मान रहा मनमूद खुसी मना रहा है ये सकल चबी नाकाल का कुछ मुख में कुछ गोद है इस काल भगवान को एक लाख मानोश्री धारी प्राणियों के नित आहार करने का सराप लगया हुआ है जिस कारण से ये अपने तिन्नों पुत्रों रजगुन बिर्मा सतकुन विशनू तमगुन शिवजी के दोवारा आप जी को यहां विवस्थित किये हुए है बाई फोरस इसने तो आप जी को ऐसे पाल रख्या जैसे कसाई बगरे पालता है इसी विवस्था से इसने हमें यहां रखा हुआ है इसका अपना नेजी सवार्थ है अब जैसे परसिंग चल रहा है कि जूठे सुक को सुक है यह मान रहा मनमोद यह सकल चबी नाकाल का कुछ मुख में कुछ गोथ एक अरुनाचल का मुखे मंत्री हेलिकप्टर से मारा गया उसकी साथ दिन में लास पाई थी जंगलों में वहां गिदर गसीट रहे थे एक पॉलेंड देश का पूरा मंत्री मंडल जिसमें 95 सदस्य थे सारे के सारे एक ही जहाज में किसी का सोक वेक्ट करन जा रहे थे मर्टू के उपरा मर्टू के उपलक्स में दूसरों का सोक वेक्ट करने गए थे सुमें ही मारे गए तो पुन्यात्माओं ये नहीं के उनके साथ कोई अन होनी होगी ये तो हमारा भी नंबर ऐसे ही आएगा जब तक हम परमात्मा की सरन में नहीं है तो कभी भी ये काल कुछ भी अटेक कर सकता पर जब हम परमेश्वर कबीर जी की सरन में मरियादावत रहेंगे तो ये काल का अटेक नहीं हो सकता इसलिए तो भगवान की हम खोज करते थे कि ऐसी दुर गटनाएं ये ऐसी हमारे साथ ना गटने जो हमें इच्छित नहीं है और तत्वगान से हमारी इच्छाएं भी सेमित हो जाती है तो परमातमा हमें याद दिलाते हैं कि तुम इस लोक में किस आज़ पर जीवित हो या जी तुमने मान रखा है कि मेरे पास बहुत संपत्ती है क्रोणों रुपया बैंक में है दो तिन कोठियां है फैक्टरी है तो इसी से इसी क्या दार से अगर आप जीवित हैं जी रहे हो जीवन जी रहे हो तो आपकी बालक जैसी सोच है क्योंकि परमात्मा बताते हैं परत्वी पती चकवे गए जिनके चकर चलनते रावन सरी खेकोने गिने भाई ऐसे गए अननते और फिर कबीर परमेश्वर कहते हैं कबीर कहां गर्भी हो कालक गह करके से और ना जाने कि तुमारे गातो है क्या घर के परदेश कहते हैं यम राजा का राज कठिन है ना छोड़ राजा राने नू ये ना बक्सा किसे ने चे राजा हो चे रंक हो और परमात्मा कबीर जी की सरण में आई वे हन्स को ये मार नहीं सकता कुछ भी हानी नहीं पहुँचा सकता पुनात्माओ आप बिलकुल बालक हो वक्ति मारग में आप जी को परमात्मा की महिमा का परमात्मा की परिबासा का बिलकुल ग्यान नहीं आप जी लोकवेद के आधार से ही कोई बहरों को बगुआन माहाण रहा है कोई अनुमान जी को कोई विश्णु जी को कोई शंकर जी को कोई दुर्गा को कोई देवी को फिर उन बगवानों का ठिकाना और उन से कुसलाब लेने के सथान कहा मान रहे हैं किसी ने मंदिर में किसी को मस्चिद में किसी ने चर्थ और गुरुदवारों में पुन्यात्माव कोई भी मंदर मस्ची तर्च गुर्दवारे हैं या कोई अन्य कोई यादगारे हैं जैसे अमरनाथ, केदारनाथ और जैसे वेशनु देवी ये केवल यादगारे हैं वहाँ पर वो सकती नहीं है जिसकी वो याद दिलाते हैं आमने चाहिए वो वस्तू वो सकती जैसे कोई वैद था वैद और वो वैद बहुत अच्छा था नबज देकर रोग की पैचान जान लेता था बड़ी अच्छी जड़ी वूटी देकर सौस्ट कर देता था वैल नोन ह हो रहा था फिर उसकी मर्ट्यू होगी यदि मर्ट्यू के उपरां उसकी सटेचिव बना कर मूर्ती बना कर मंदिर बना दिया उसके उपर वो तो उसकी यादगार है कि यह भूलना पड़े कि ऐसा महापुरुष था अच्छी बात अगर ऐसी बना लिया तो कोई दिक्त नह उसकी याद बनी रहे कि ऐसा वैद था ऐसे उस दी देता था अब वो उस मूर्ती के सामने जाकर के कोई विक्ती कोई रोगी अर्द करे कि हे वैद जी मुझे सवस्थ कर दो मुझे सवस्थ कर दो ले तिरह पांच रपी अचट आज़ू तो क्या वो मूर्ती सवस्थ कर सकती है नहीं वैसा ही वैद डूंड़ना पड़ेगा खोजना पड़ेगा आपने कहीं पर वो दवाई दे रहा हो नबज देख रहा हो तो तब आपका रोगनास होगा पुन्यात्मों समझदार को संकेत बहुत होता है कहीं पर भगवान विश्णू का मंदिर है कहीं पर भगवान शंकर जी का मंदिर है कहीं पर माता दुर्गा का मंदिर है और कहीं पर अन्य महापुरसों और देवों का मंदिर यानि उनके तस्वीर भी लगी हुई हैं चीतर लगे हैं सरूप लगे हैं उनके सरूप हैं और वो सरूप हमें याद दिलाते हैं कि ये महापुरस ये भगवान कितनी सक्ती युक्त है और ये क्या लाब देता है लेकिन उन मूर्तियों के सामने उस वैद की तरह प्रार्थना करने से वो भगवान वहां आपको कुछ नहीं दे सकते है परमेश्वर कहते हैं पर्वत पर्वत मैं फिरा कारण अपने रामे राम जैसे संत मिले है जिन सारे सब काम है अपने अत्माओं जैसे इस अमरनाथ की स्थाफना कैसे हुई इसके पीछे एक कथा है के माता पार्वती जी के एक सो साथ जनम हो चुके थे वो मर रही थी फिर कहीं जनम लेती थी और भगवान सिव से ही उसका विवहा होता आ रहा था एक सो आठमा जनम था पार्वती जी का उसमें एक दिन हाँ उदर से बगवान सिव जी क्या करते थे वो पार्वती जी से इतना प्रेम करते थे अपनी पत्नी से उनकी मर्चू के उपरांथ वो उनके कंकाल को उनके सिर को निकाल लेते थे और उनके प्रेम में उसकी याद को ताजा रखने के लिए एक माला बना ली थी गले में डाल लेते थे और या अपने कही मकान अपने महल की खुटी पटांग देते थे उनकी याद में रोते रहते थे एक दिन नारज जी आए पारबती जी से कहा के है माता आप जनम और मर्टू के कष्ट से कितने दुखी होते हो बगवान संकर्ग जी के पास सिव जी के पास एक अमर मंत्र है यदि वो आपको वो मंत्र दे दे जाप करने का एक नाम है आपका जनम और मर्टू समाप्त हो सकता है पारबती जी ने कहा के हे रिशी जी आपकी बातों पर मुझे विश्वास नहीं हो पा रहा क्योंकि बगवान सिव जी मुझे बहुत प्यार करते हैं मेरे पती हैं और इनके सुभाव और इनके उद्धार सुभाव से मक्षू परीचितों ये मेरे लिए अपनी जान भी दे सकते हैं और वस्तू का तक कहना ही क्या पिर आप ये कहो कि इनके पास कोई ऐसी वस्तू है और वो मुझे नहीं देते नहीं दी आज तक मेरे से छुपा ली मेरे बात जची नहीं और मेरी जनम मर्चू का भी मुझे ग्यान नही तब भगवान जी ने कहा कि माता ये जितने भी गले में बगवान ना ये रूंड टांगे राखे हैं तेरे खोपड़े ये तेरे ही है एक सो साथ तो ये टंग रेख उटी पर है और एक सो आठ माप वरतमान में है और भगवान शिव जी के पास एक बहुत ही अच्छा मंतर है वो आपको देंगे तो आपका कल्यान हो जाएगा पारबती जी ने फिर वही सबदो रहे कि नारज जी मुझे विस्वास नहीं हो रहा कि उन्होंने मुझे ये नाम क्यों नहीं दिया जिससे मेरा मौक से हो सकता है ऐसा भगवान नहीं कर सकते मुझे कुछ नहीं छुपा सकते तब नारजी ने कहा कि अभी तक आप उनको केवल पती मान रहे हो आपने उनको भगवान नहीं माना आपने उनको गुरु नहीं माना जब तक आप आधिन नहीं होगे तब तक वो आपको यह वस्तू नहीं देंगे अभी तक तो आप उनको एक पती मानते हो और कभी कभी डाट भी लगा देते हो और इस अनमौल वस्तु को लेने के लिए आपने बहुत भी नमर्त सुभाव अपनाना होगा अति आधीन दीन हो प्रानी ताको कहना वो अकत कहानी ये नियम है वक्ती का अब नारज जी के उस प्रेर्णा से उसको बहुत ज़्यादा प्रेर्णा मिली बहुत प्रेरित होगी और सोचने लगी कि ऐसा अनमौल मंतर उनके पास है नारज जूट नहीं बोलते इनका कोई सवार्थ नहीं जूट बोलने का प्रमार्थी विक्ती है ये जूट नहीं बोलते अवस्या मेरे अंदर ही कोई तरूटी रही होगी पुनात्मा जब तक हम अपनी तरूटी नहीं खोजते तब तक हम निर्मल नहीं हो सकते हैं हम दूसरों के दोसों को तो दूर से देख लेते हैं दोस्त नहीं हैं तो भी हम अपने दोस्तों के कारण ही उसमें भी वो दोस्त देख सकते हैं देख लेते हैं जब तक हम अपनी तरूटियों को नहीं देखेंगे तब तक हम भगत नहीं बन पाएंगे पार्बती जी ने सोचा कि अवस्यमेव मेरे अंदर ही कोई तरूटी रही है जिस कारण से प्रभू ने अभी तक मुझसे ये अनमौल मंतर छुपा रखा है अब स्याम के समय जब भगवान शिवजी अपने घर लोटे तो पहले तो आते ही जैसे पत्नी जैसा ही ब्योहार किया करती थी आज बहुत देर से आए जी कहां थे अभी तक इस तरह की सोब आते होती है ये अंडर्स्टूट हाप जी को पत्नी और पत्नी का कैसा ब्योहार रहता है उस दिन एक विशेश परिवर्तन देखा शिवजी ने कि पार्बती जी उनके चर्णों में गिर गई है और फूट फूट करो रहे लगी बगवान शिवजी ने कहा कि पार्बती तेरे को किस ने क्या कह दिया मुझे बता उसका अभी अभी ठीक करता हूं उसको बार्बती जी ने कहा कि आपके रहते मुझे कौन कह सकता है परभू लेकिन मुझे अब ला से कोई भूल बनी है ये परबात्मा आपने मुझे से एक अनमौल वस्तु छुपा रखी है आप मुझे से इतना प्यार करते हैं क्या मैं जब मरती थी आप दुखी नहीं हुए होगे अब नारजी उसने संकर वगवान ना सोचा आज या कौन सा सेटेशन पकड़ ली है ये तक कज़े डंगते बात निक्रिया करती आज ये बोल क्या रही है तब कहा पार्बती जी नहीं संक्सिप्त में सारी कथा सुना दी है बगवान आपके पास अनमोल मंतर है मैं एक सो साथ वार मर चुकी हूँ ये सीस्त मेरे ही हैं आपने कभी नहीं बताया मेरे में कोई तरूटी रही होगी मुझे बालक समझ कर माफ कर दो मुझे वह मंतर दे दो हवभभवान संक्र भो ले पार्बती ये तेरे साथ की बात नहीं नो बता तेरे को कौन मिला है इस Gotwan आतमा तीरी बुदी बदल दी उसने ऐसा कौन भी दाता मिल गया तो तेरी बुदी बदल दी किसने बताया तेरे ते ये बात तो पार्वती कहने लगी नारदी आये थे और उन्होंने मुझे ये सारी कहानी बताई अब सिवजी कहने लगे पार्वती अब बैठ जा तेरे को सारी मेरी मजबूरियां बताता हूँ और आप कहते हो के आपकी मर्तू से मैं क्या दुखी नहीं हुआ हूँ एक बार राजा दक्स के घर पर पार्वती अपने पिता के घर पर हवन कुंड मजल का मर्गी थी उसके कंकाल को लिये हुए उस जले हुए सेस शरीर को लिये हुए हड़ों को कंकाल को बगवान संकर जी दस हजार वरस तक पार्वती पार्वती करता हुआ बागलों की तरह गोंगते रही फिर भगवान विश्रु ने देखा कि ये तो मोह वस अंधे हो गए हैं हाडों को लिए फिर रहे हैं सुदर्शन चक्कर से पार्बती जी के उन कंकाल के टुकडे टुकडे किये जहां पर धड़ गिरा हैं वहां पर वैशनो देवी का मंदिर बना दिया गया जहां पर आखों का हिस्सा गिरा वहां पर नैना देवी मंदिर बन गया इस परकार से वो यादगारे बनाई गई वैशनो देवी के जो बनी हुई है वहां दुर्गा माता नहीं है वहां वैशनो नहीं है वो तो के एक सथान है जहां पर ये यादगार बनाई गई थी कि आने वाले समय में इन सत कथाओं को को जुठला ना दे और यहां ये एक विक्ती छोड़ दिया गया था कि भी कोई भी कि आ उसको बताना ऐसे ऐसी यहां घट ना गटी थी अब वहां पूझा शरू से संकर भगवान ने कहा कि ये ना सोच के मैं तुझे प्यार नहीं करता था तु मर जाती थी तेरी मर्द तु होती थी मैं बहुत रोता था टक कर मारता रहता था तेरे वियोग में तब परवती जी ने कहा कि है भगवन और साथ में ये भी संकर भगवान ने कहा कि ये सभी सिर तेरे ये जो टांग राखे हमने तेरे सिरों की माला बुना राखी है जब तक तू दुबारा मुझे प्राप्त नहीं होती थी तब तक मैं इन को देख देख कर रोता रहता था